चारों तरफ समुद्र से घिरा हुआ बंगाल के खाड़ी में स्थित अंडमान निकोबार आइलैंड में आपको कई तरह के boats और ships देखने को मिल जाएंगे। यह दुनिया के बिजिएस्ट समुद्री रास्ते मलाका स्ट्रेट से बिल्कुल करीब है। जितने भी दुनिया भर में चलने वाले जहाज जो मलाका स्ट्रेट से गुजरते हैं, अंडमान निकोबार के कैम्बल बे के बिल्कुल पास से ही गुजरते हैं। आपको पता होगा कि पूरी दुनिया के 90% कार्गो इस पानी के जहाज़ों में ही सप्लाई होती है। तो आज हम बात करेंगे अंडमान निकोबार आइलैंड में स्थित कुछ boats और ships के बारे में, छोटे और बड़े जहाज़ों की वैरायटीज़ के बारे में। शुरू करते हैं abu andamani के साथ। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। शुरुआत छोटे से। यह जो छोटे-छोटे boats आपको दिख रहा है, यह 10 passenger capacity का है और यह ज़्यादातर टूरिस्ट के इस्तेमाल के लिए होता है। यह यहाँ अबर्डीन जट्टी से छूटती है और Ross Island, North Bay Island और वाइपर आइलैंड के लिए चलती है। आप नॉर्थ बे आइलैंड का लाइट हाउस भी देख सकते हैं। यह लाइट हाउस जहाज़ों को रात में दिशा दिखाने के काम आता है। अंधेरा होने के बाद इसमें सिग्नल लाइट जलती है ताकि रात में जहाज़ इन पहाड़ों से न टकरा जाए। अब आप यह जो देख रहे हैं, यह छोटे प्राइवेट पैसेंजर शिप है जो हैवलॉक आइलैंड और नील आइलैंड के लिए चलती है। हैवलॉक आइलैंड में दुनिया का खूबसूरत बीच यानी राधानगर बीच मौजूद है। इसकी passenger capacity लगभग 300 लोगों की होती है। यह सुबह जाकर सेम डे रिटर्न भी आ जाती है। इसका किराया सरकारी जहाज़ों के किराए से थोड़ी ज़्यादा है, लेकिन फैसिलिटीज़ भी ज़्यादा है। यह शिप एमवी सिंधु बिल्कुल नया जहाज़ है जो कोचिन में बना है। लेकिन दुख की बात यह है कि 500 passenger capacity वाला यह जहाज़ अपने पहले ही ट्रिप में टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से वापस आ गया। Deluxe, first class, second class cabin, bunk class and seating capacity के साथ इसमें 150 मैट्रिक टन कार्गो की भी क्षमता है। उम्मीद है कि यह जल्द से जल्द अपना टेक्निकल फॉल्ट ठीक करके पैसेंजर को लेकर के चलना शुरू कर देंगे। यह जो पीला सा जहाज नज़र आ रहा है, यह cargo vessel है जो चेन्नई बंदरगाह से माल लेकर आ रहा है। यहाँ अंडमान में अक्सर माल cargo vessel से ही आता है। यह पैसेंजर शिप एमवी ननकौरी, यह पोर्ट ब्लेयर से कोलकाता, वैजाग और चेन्नई के लिए चलती है। 21 मीटर चौड़ा और एक सौ सत्तावन मीटर लंबा इस जहाज़ की 1200 पैसेंजर की capacity है।
यह भी कार्गो शिप है जो अपना माल खाली करके फ़िलहाल एंकर्ड है। यह ब्लू रंग का कार्गो शिप जो चेन्नई के लिए जा रहा है। और यह सी बर्ड ईगल एक्सप्लोरर, यह साइप्रस देश का जहाज़ है जो फ़िलहाल पोर्ट ब्लेयर में है। यह एक रिसर्च सर्वे वेसल है। लगभग 25 मीटर चौड़ा और चौरानवे मीटर लंबा इस जहाज़ का मुख्य काम समुद्र के अंदर खनिज पदार्थों की खोज करना है। यह जहाज़ समुद्र के नीचे स्थित गैस और तेल के भंडारों को खोजती है। और अब आखिर में सी एन टिक वी पावर ग्लोबल, यह एक एलएनजी टैंकर है जो 2020 में बना है। LNG means liquefied natural gas. यह हांगकांग का शिप है जो वी पावर कंपनी के अंडर में है। यह 28 मीटर चौड़ा और 176 मीटर लंबा इस जहाज़ की capacity 27,500 cubic metre liquid gas की है। लगभग 112 करोड़ रुपए का यह जहाज़ नेचुरल गैस को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने का काम करता है। इस शिप में काम करने वाले क्रू मेंबर्स को हमेशा मुस्तैद रहना पड़ता है। जरा सी छोटी सी चूक भी बड़ी बड़ी दुर्घटना को अंजाम दे सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ इस पे पूरा पाइपलाइन ऊपर में बिछा हुआ है और यह जो है, जो भी पाइपलाइन और जो टैंक होता है इसमें, यह जो है बहुत मोटा कैपेसिटी के साथ होता है कि ज़रा से भी गैस कहीं लीक ना हो जाए। और भी बहुत सारे जहाज़ है अंडमान में, लेकिन फ़िलहाल इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। जय हिंद।